नमस्कार, मैं advocate naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, जब भी हम कोई प्रॉपर्टी builder से परचेज करते हैं तो ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं कि builder आपके साथ चीटिंग करे, builder प्रॉमिस्ड टाइम पूरा होने के काफ़ी टाइम बाद भी possession नहीं दे, possession दे भी तो हमें कारपेट एरिया पूरा करके नहीं दे, क्वालिटी खराब दे, और भी काफ़ी सारी ऐसी ही शिकायतें builder से रिलेटेड होती हैं। इन सबके सॉल्यूशन के लिए real estate regulatory authority यानी RERA का गठन किया गया है, जो कि builder के प्रोजेक्ट्स को चेक करती हैं और बायर को कोई शिकायत होने पर उसका सॉल्यूशन करती हैं। आज के वीडियो में मैं आपको rera act के बारे में ही ब्रीफ में बताऊंगा। दोस्तों, rera act के अनुसार कोई भी builder जो 500 मीटर से ज़्यादा लैंड पर या 18 अपार्टमेंट से ज़्यादा का कोई प्रोजेक्ट बनाने जा रहा है तो उसे RERA से अपना प्रोजेक्ट सैंक्शन करवाना जरूरी है। RERA से सैंक्शन लेने के लिए builder को अपने प्रोजेक्ट का पूरा प्लान और सारे टाइप के अप्रूवल्स लेकर RERA की वेबसाइट पर अपलोड करनी होती हैं और लास्ट अप्रूवल RERA से भी लेना होता है। सारी चीजें RERA के पास आने के बाद builder के प्रोजेक्ट की जांच की जाती है, जिसमें अथॉरिटी देखती है कि जिस लैंड पर प्रोजेक्ट तैयार किया जा रहा है उसका टाइटल क्या है, उस लैंड पर प्रोजेक्ट बनाने के लिए कन्वर्जन की आवश्यकता है तो क्या कन्वर्जन करवा लिया गया है, कन्वर्जन के बाद वहां जिस जिस डिपार्टमेंट से अप्रूवल्स लेने की जरूरत थी उनसे अप्रूवल ले ली गई है क्या, builder के पास बजट की क्या व्यवस्था है, builder ने प्रोजेक्ट के लिए टोटल टाइम कितना रखा है, अगर उसने किसी कॉन्ट्रैक्ट को सब कॉन्ट्रैक्ट पे दिया है तो उसकी डिटेल भी देनी होगी, उस पूरे प्रोजेक्ट में बिल्डिंग प्लान क्या होगा, क्या मटेरियल यूज होगा और क्वालिटी क्या होगी, इन सारी चीज़ों की डिटेल builder को प्रोवाइड करवानी पड़ती है और इन सारी चीज़ों से सेटिस्फाई होने पर ही RERA उस प्रोजेक्ट को अपना अप्रूवल देता है। इसलिए ही आजकल ये माना जाने लगा है कि कोई प्रोजेक्ट अगर RERA अप्रूव्ड है तो उसमें प्रॉपर्टी लेना सेफ है, या अगर ऐसे प्रोजेक्ट में builder किसी प्रकार की मनमानी करे तो उसके अगेंस्ट शिकायत भी की जा सकती है। आप किसी प्रोजेक्ट में से कोई प्रॉपर्टी ले रहे हैं और आपको जानना है कि ये प्रोजेक्ट RERA से अप्रूव्ड है या नहीं, तो आप RERA की वेबसाइट पर जाकर प्रोजेक्ट को चेक कर सकते हैं। बिना अप्रूव्ड प्रोजेक्ट में से प्रॉपर्टी लेना नुकसानदायी हो सकता है। rera act बायर को इस बात की गारंटी दिलाता है कि अगर एग्रीमेंट में बताए गए टाइम में प्रोजेक्ट पूरा ना हो या possession नहीं मिले, यानी कि अगर प्रोजेक्ट डिले हो जाए तो builder को डिले के पीरियड का इंटरेस्ट देना होगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि builder से कोई भी व्यक्ति प्रॉपर्टी परचेज करते टाइम बैंक से लोन लेता है, जिसकी इंस्टॉलमेंट्स भी चालू हो जाती हैं और उन पर ब्याज लगना भी चालू हो जाता है। तो जिस इंटरेस्ट रेट पर बायर ने लोन ले रखा है, प्रोजेक्ट डिले होने की स्थिति से उसी रेट से builder को इंटरेस्ट देना होगा।
दोस्तों, builder ने RERA से एक बार प्लान अप्रूव करवा लिया तो उसमें ना तो चेंज किया जा सकता है और ना ही उसकी क्वालिटी में किसी भी प्रकार का कंप्रोमाइज किया जा सकता है। अगर कोई builder ऐसा करता है तो इसको अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस माना जाएगा और इसकी शिकायत भी RERA में की जा सकेगी। अगर RERA को किसी भी प्रोजेक्ट के बारे में लगता है कि अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस की गई है या अप्रूवल की किसी कंडीशन का वॉयलेशन किया गया है तो RERA उस builder का लाइसेंस कैंसिल कर सकती है। उस builder या प्रमोटर को डिफॉल्टर घोषित करके उसका नाम और फोटो अपनी वेबसाइट पर डाल सकती है और बाकी स्टेट्स की अथॉरिटी को भी उस builder के बारे में सूचना भेजती है। इसके अलावा डिफॉल्टर का बैंक अकाउंट सीज भी किया जा सकता है और ऐसा नहीं है कि आप पोजीशन लेने तक ही कंप्लेंट कर सकते हो, बल्कि आपको पोजीशन लेने के बाद भी अगर ऐसा लगता है कि builder या प्रमोटर ने जिन फैसिलिटीज या जिस क्वालिटी का प्रॉमिस किया था वो पूरा नहीं किया है, तो आप पोजीशन लेने के पाँच साल बाद तक भी RERA में complaint फाइल कर सकते हो। दोस्तों, पाँच साल काफ़ी होते हैं किसी प्रोजेक्ट की क्वालिटी को जानने समझने के लिए। RERA में की गई किसी भी शिकायत पर कार्यवाही काफ़ी जल्दी होती है, क्योंकि RERA की कार्यवाही में सिविल प्रोसीजर कोड लागू नहीं होता, बल्कि RERA principle of natural justice पर काम करती है। इसलिए प्रोसीजर की जटिलता नहीं होती और किसी पार्टी के पास डिले करने के तरीके नहीं होते, इसलिए RERA में की गई complaint पर डिसीजन भी जल्दी आता है। अगर आप RERA के किसी डिसीजन से सेटिस्फाइड नहीं हैं तो आप डिसीजन की डेट से 60 दिन में हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं। दोस्तों, RERA में किन-किन चीज़ों की शिकायत की जा सकती है और शिकायत करने का तरीका और प्रोसीजर क्या होगा, हमारा अगला वीडियो नंबर 196 इसी टॉपिक पर होगा, जो आप देख सकते हैं। तो कोई भी builder बिना अप्रूवल के प्रोजेक्ट बनाए या फिर अप्रूवल लेकर बनाए जा रहे प्रोजेक्ट में कोई गड़बड़ करे या कोई सर्विस प्रॉपरली ना दे, तो इस चीज़ को टॉलरेट करने की ज़रूरत नहीं होगी और कोर्ट की लंबी प्रक्रिया से भी नहीं गुजरना होगा, बल्कि आप RERA में आसानी से शिकायत कर सकते हैं। दोस्तों, आपके और भी कोई लीगल इश्यूज हों या आप अपने किसी मैटर में लीगल कंसल्टेंसी चाहते हो तो आप हमारे चैनल के नंबरों पर कॉल बुक करवाकर हमारे लीगल एक्सपर्ट के साथ डिस्कस भी कर सकते हैं। ऐसी लीगल इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ हम आपके लिए रेगुलर लाते रहते हैं, इसलिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि नए आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको रेगुलर मिलते रहें। ऐसी ही लीगल इंफॉर्मेटिव जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।